साथियों अभी पर्सों जब मैं राजस्थान आया था तो मेरा एक डेड़ मिनिट का भाषन नब्बे सेकंड का भाषन और मैंने कुछ सत्य देश के सामने रखा और पूरी कॉंग्रेस और इंडी गड़बंद में ऐसी भगदर मची है ऐसी भगदर मची है मैंने सत्य रखा देश के सामने कॉंग्रेस आपकी संपत्ति छीन कर उनके खास लोगों को बाटने की गहरी साजी सरच कर बैठी है दो तिन दिन पहले मैंने कॉंग्रेस की इस बोट बेंक की राजनिती तुष्टी करण की राजनिती का परदा पास किया था इससे कॉंग्रेस वरुद को सिस्टीम में उनको इतनी मिर्ची लगी है इतनी मिर्ची लगी है कि वो हर तरब गालियां देने में तूट पड़े जो आए वो मोधी को गाली दे रहा है मैं कॉंग्रेस से जानना चाहता हूं आकिर कॉंग्रेस सच्चाई से इतना डरती क्यों है कॉंग्रेस क्यों अपने नीतियों को ऐसे चिपाने में लगी है जब आपने नीति बनाई है निननल लिया है तो अब जब मोधी जी ने खुल करके राज रख दिया आपका हिड़न एजेंडा बहार आ गया तो अब कांप रहे हो अरे हिंबद है तो स्विकार करो हम आप से मुकाबला करने के लिए तयार है मैं ये बात देश को साब साब बताना चाहता हूं कि कॉंग्रेस वोट बैंक पॉलिटिक्स के दलदल में इतना धसी हुई है कि उसे बाबा साब के सम्वितान की भी परवा नहीं है और आपको पता होगा उन्होंने मैनी पेस्टों में तो लिखा है कि आपकी संपत्ति का सर्वे करेंगे हमारी माताओं बेहनों के पास जो स्त्रीधन होता है जो मंगल सुत्र होता है उसका सर्वे करेंगे और फिर उनके नेता ने तो बाशन में कहा एक्सरे किया जाएगा एक्सरे किया जाएगा मतलब आपके घर में अगर बाजरे के अंदर डिब्बे में भी कुछ रखा है तो वो भी एक्सरे करके खो जाएगा दिवार में कहीं रखा है तो उसको भी एक्सरे करके खो जाएगा पूरा एक्सरे करने वादे कि घोजड़ा की है और उनके नेता ने पब्लिक लिका है और फिर आपकी सारी संपति जरूरत से ज़्यादा जो भी होगा वो उनका कब्जा करेगी उनकी सरकार कहते हैं साथियों आज हन्वान जन्ति पर आपसे बात करते हुए मुझे कुछ दुन पहले की एक तस्वीर भी याद आ रही है हो सकता है आप पैसे बहुतों तो के खबर नहीं पहुंची होगी मिडिया का काम था ये बात पहुंचा है लेकिन नहीं पहुंचा ही होगी वो तस्वीर है कॉंग्रेस के शाषन वाले करनाटका की कुछ दिन पहले वह एक छोटा दुकानदार उसको सिर्फ इसलिए बुरी तरह से पीटा गया लहुल लुहान कर दिया गया क्योंकि वो अपनी दुकान में बैठे बैठे हनमान चानी सा सुन रहा था ये कॉंग्रेस की करनाटका की सरकार का काम देखिये अपनी छोटी जी दुकान में एक गरीब आदमी बक्ती भाव से प्रभू हनमान जी का स्मरन करते हुए हनमान चालीसा सुन रहा था उसको लहू लहान कर दिया गया अब देखिये कॉंग्रेस पार्टी ने संभीदान के साथ बाबा साब अम्बेड करके दिये हुए संभीदान के साथ किस प्रकार से खिलबाट करने की कोशिश की इस देश की में जब समिदान बना तब धर्म के आधार पर आरक्षन का गोर विरोध हुआ था ताकि हमारे एस सी एस्टी ओबी सी समुदाय को सुरक्षा मिलती रहे लेकिन उन्होंने मनमोंची जी ने भाषन किया था और उस सभा में मौजूद था मुक्वमंत्री के नाते मुस्लिमों का देश के संसाधनों पर पहला हक है यह मनमोंची का बयान है और यह संयोग नहीं था और यह अकेला भायान नहीं था कॉंग्रेस पार्टी की सोच हमें सांसे तुष्टी करण की रही है बोट बैट की राजनिती की रही है 2004 में जैसे ही कॉंग्रेस की केंद्रे में सरकार बने उसके सबसे पहले किये गए कामों में था सबसे पहला काम था चुनावजित्ने के बाद आंधर प्रदेश में SC, ST के रिजर्वेशन में से कमी करके मुसलमानों को रिजर्वेशन देने का प्रयास ये एक पाइलट प्रोजेक्ट था जिसे कॉंग्रेस पूरे देश में आजमाना चाहती थी 2004 से 2010 के बीच कॉंग्रेस ने चार बार आंधर प्रदेश में मुसलिम रिजर्वेशन लागू करने की कोशिश की लेकिन कानूनी अर्चनों की बज़र से सुप्रीम कोड की जागरुकता के कारान वो अपने मन्सूबा जो लेके चले थे वो पूरे नहीं कर पाए 2011 में कॉंग्रेस ने इसे देश में लागू करने की कोशिश की SC, ST को और OBC को मिला हुआ अधिकार छीन करके बोट बेंक की राजलिती के लिए और उको देने का खेल किया कॉंग्रेस ने इतने प्रयास ये जानते भुजते किये कि ये सब सम्वीदान की मूल बाउना के खिलाब था लेकिन कॉंग्रेस ने सब्वीदान की परवान नहीं की बाबा साब आम बेड़ कर की परवान नहीं की जब करनाटका की बीजेपी सरकार ने जब हमें मोका मिला तो हमने पहला काम किया उन्होंने जो SC, ST से छीन करके मुस्लिम कोटा निकाला था उसको अमने खत्म कर दिया और दिन का हक था उनका हिक्स वरचित रखा पिर से खत्यों आपगईरष Urt बद्स खत्यों प्रहु कर दनका हिक्स खत्यों ठेक्स खत्यों खत्यों झाल झाल